प्रदेश में चुनावी बिगुल बज चुका है। राजनेता जनता को रिझाने के लिए बड़े बड़े वादे कर रहे हैं। भारतीय समाज की बात करें तो जातियों में बटा हुआ है, समाज में विभिन्न वर्ग हैं। हाशिए पे भी एक समाज है समाज में और ऊंचे पायदान पर भी समाज में वर्ग है। सभी जातियों की राजनीति राजनेता करते हैं। इन जातियों के अंदर भी राजनेता हैं, जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो इन जातियों की भी राजनीति करती है। लेकिन समाज में एक दलित समुदाय है जो आज़ादी के सत्तर साल बाद भी मुख्य धारा में शामिल नहीं हो पाया है। दलितों की भी राजनीति हर सम, हर राजनीतिक पार्टी करती है और दलितों के हितैषी होने की जो पार्टियां दावा करती है वो भी करती है। वर्तमान में प्रदेश में दलित राजनीति किस पायदान पर है, किस मुकाम पे है, इन सभी बातों पर, मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं दलित एक्टिविस्ट अधिवक्ता Rajat Kalsan. ये लंबे समय से दलितों की आवाज़ उठाते रहे हैं, तो ये अच्छी तरह से वाकिफ़ है कि दलितों की वास्तविक ज़रूरतें क्या हैं। सर, स्वागत है आपका।
Thank you very much साहब।
आज के दिन दलित राजनीति प्रदेश में किस पायदान, कहाँ खड़ी है, क्या देखते हैं आप?
देखिए, आपने पिछले सत्तर सालों की बात की और मैं बताना चाहता हूँ आपको कि पिछले सत्तर सालों से जो भी सरकारें रही हैं या पिछले दस सालों में, पंद्रह सालों में जो सरकारें रही हैं और जो हमारा संवैधानिक आरक्षण है, उस आरक्षण के बूते हमारे हरियाणा में सत्रह एमएलए बनकर जाते रहे हैं और उन एमएलएज में से जो सत्ताधारी पार्टी के लोग होते हैं उनमें से एक दो लोगों को मंत्री पद दिए जाते हैं और वो मंत्री पद जो दिए जाते हैं वो हम सबको भली भांति पता है कि उनको एक को सामाजिक अधिकारिता मंत्रालय जो है, एक हमारा वो मंत्रालय रिजर्व है और एक और मंत्री को हमारा कोई छोटा मोटा मंत्रालय दे दिया जाता है। किसी भी हमारे कैंडिडेट को, विधायक को महत्वपूर्ण मंत्रालय आज तक नहीं सौंपा गया है। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि आज़ादी के सत्तर वालों सत्तर सालों से लेके आज तक आ, ये जो मौजूदा समय है पिछले तीन चार सालों का, ये बहुत महत्वपूर्ण समय है क्योंकि इस समय में सोशल मीडिया के ज़रिए हमारे समाज का जो मतदाता है, ख़ास तौर पे यूथ मतदाता जो है वो बहुत जागरूक हुआ है और ख़ास तौर पे स्टूडेंट पॉलिटिक्स और जो युवा मतदाता है मौजूदा राजनीति के प्रति बहुत ज़्यादा सक्रिय हुआ है। और
तो वही सर, आपको मैं रोकना चाहूँगा। मेरा सवाल यही है कि जो एक जागरूक वर्ग हुआ है, दलित समुदाय में निकला है, जो पढ़ लिख के अब समाज में दिखने लगा है, तो वो किस तरफ जा रहा है? दलितों में तो कोई ऐसी एक पार्टी को छोड़ दे तो कोई ऐसी बड़ी पार्टी नज़र नहीं आती है, और जो एक पार्टी है वो भी हाशिए पे नज़र आती है।
देखिए, अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार सेंटर में दूसरी बार आई है और स्टेट में अब मौजूदा टाइम में इलेक्शन होने जा रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी का इतिहास दलितों के बारे में बेहद ख़राब रहा है, चाहे ऊना कांड के बारे में बात करें, चाहे संविधान को जलाने के बारे में बात करें, चाहे रोहित वेमुला की बात करें और पिछली सरकारों की बात करें तो और भी ज़्यादा ख़राब रहा है। मिर्चपुर कांड, भगाना कांड और बड़े बड़े कांड पिछली सरकारों में हुए हैं। तो कांग्रेस और बीजेपी तो दलितों के हितों को, दलितों के लोगों को, मैं उनको कत्ल कह के बोलूँगा कि वो लोग कत्ल करने वाले लोग हैं दलितों के हितों का।
तो लेकिन ऐसी कोई पार्टी का ना उभरना, तो इस प्रदेश की राजनीति में देखें तो कोई ऐसा बड़ा जो दलित समुदाय से निकला हुआ इन पार्टियों से इतर कोई ऐसा नेता नजर नहीं आता, ना ही कोई पार्टी नजर आती है। बसपा का भी कोई खास प्रदर्शन नहीं रहा है।
देखिए, बसपा के प्रति लोगों की काफ़ी उम्मीदें लोगों की जुड़ी हुई हैं और जुड़ी हुई थी, लेकिन हाल में ही जो घटनाक्रम हुए हैं, पिछले तीन चार गठबंधन हुए और वो गठबंधन ब्रेक हो गए, उस वजह से लोगों का थोड़ा बसपा में भी रुझान कम हुआ है। इस समय जो दलित मतदाता बड़ा कंफ्यूज है कि कहाँ जाए कहाँ ना जाए, और
तो उसके पास रह दे के विकल्प फिर वही बचते हैं जिन्हें जिनसे परेशानी है दलितों को। फिर
तो घूम फिर के दलितों के पास कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा स्पेस नहीं है वोट डालने के लिए, और दलितों को सही मायने में एक रिप्रेजेंटेशन की ज़रूरत है, एक पार्टी की ज़रूरत है जो जहां पर दलित एकजुट होकर अपना वोट डाल सकें। कांग्रेस पार्टी में अशोक तंवर ने थोड़ा बहुत कोशिश की थी कि एक दलित नेता के तौर पे अपनी पहचान बनाए और वो कहीं ना कहीं कामयाब होते नज़र आ रहे थे, लेकिन जो पार्टी की आप पार्ट
लेकिन उनकी जगह ऐसी बात नहीं है कि कुमारी शैलजा को रिप्लेस किया गया है, वो भी एक दलित नेता है।
आ, पार्टी की आपसी लड़ाई, जी, पार्टी की लड़ाई में उनको भी ख़त्म करने का कांग्रेस पार्टी ने काम कर दिया। अब घूम फिर कर बहुजन समाज पार्टी पर बात आती है। बहुजन समाज पार्टी के पास आ, बहुत अच्छा मौका था, एक अगर वो अच्छे कैंडिडेट्स को टिकट्स देते तो सारा का सारा बहुजन समाज कांग्रेस और बीजेपी से तंग है और वो सारा का सारा वोट एक जगह डल सकता था।
चलिए सर, कुछ लोग ये बोलते हैं कि जो वर्तमान जो दौर है इसमें जातियों की बात करना अच्छी बात नहीं है, देश तरक्की कर रहा है तो आज हम दो, दो हज़ार उन्नीस बीस में आके ऐसी बातें करें कि जातियां आज भी हैं, तो ये कुछ लोग समाज कैसे मानते हैं कि ऐसा नहीं है, अब लोग जातियों से ऊपर उठ के वोटिंग करते हैं, जात पात में विश्वास नहीं करती नई पीढ़ी, तो इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए सर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब देश का प्रधानमंत्री और देश के बड़े बड़े लोग जब जातियों की बात करते हैं, धर्म की बात करते हैं, तो हम इस बात को कैसे मान लें कि जातियाँ ख़त्म हो गई हैं। जो आरएसएस का संघ संचालक है मोहन भागवत, वो आरक्षण ख़त्म करने की बात करता है। प्रधानमंत्री, जो देश के प्रधानमंत्री हैं, वो जाति की बात करते हैं, धर्म की बात करते हैं। भारत की जो सुप्रीम कोर्ट है वो दलितों का लिए जो प्रोटेक्शन का एक्ट बना हुआ है उसको कमज़ोर करने की बात करती है।
लेकिन उसको बाद में रिवाइव कर दिया है।
बाद में रिवाइव कर दिया है, लेकिन जब 2 अप्रैल जैसे और आंदोलन हुए, जब सुप्रीम कोर्ट को लगा कि हाँ ये एक बहुत बड़ा जन आंदोलन बन सकता है, तो सरकार को मजबूरी में रिव्यू पिटीशन दायर करके वो सारा का सारा वो आ, अपना फैसला वापस लेना पड़ा।
मतलब आपका मानना है कि समाज में आज भी जातियां विद्यमान है और भेदभाव भी है समाज में।
समा, समाज में आज भी जातियाँ विद्यमान है और विधानसभा जैसे चुनावों में वोटिंग आज भी जातियों के नाम पर होती है, टिकटों का वितरण।
अभी लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी बड़े जोर शोर से बोल रही है कि जातियाँ, लोगों ने बिना जाति को देख के वोटिंग की है, क्या आपको लगता है ऐसा?
देखिए, नहीं, मैं बिल्कुल इस मामले में, इस मामले मामले में कई क्वेश्चन पैदा होते हैं जो पिछले लोकसभा चुनाव हुए थे और उसमें ईवीएम का मुद्दा एक ख़ास मुद्दा रहा है और ऐसे ऐसे कैंडिडेट जिनको पब्लिक अच्छी तरह जान पहचान भी नहीं पाई थी और वो बहुत बड़े बड़े मार्जिन से आ, निकल के आए हैं, तो कहीं ना कहीं वोटिंग प्रणाली पर प्रणाली पर शक होता है और चुनाव आयोग से इस बारे में हर लगभग हर पार्टी ने शिकायतें दी हैं, लेकिन चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे चुनाव आयोग हो, वो ईवीएम से हटकर चुनाव कराने को तैयार नहीं है। कहीं ना कहीं शक पैदा होता है, कन्फ्यूजन पैदा होता है कि आखिर क्यों सारा का सारा सिस्टम देश का मीडिया, इलेक्शन कमीशन, यहाँ तक कि जुडिशल सिस्टम भी एक पार्टी के फेवर में जाकर क्यों खड़ा हो गया है। तो अगर इस मामले में बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाए तो कहीं ना
मतलब आपका लग, आपको लगता है कि ईवीएम से कहीं ना कहीं चुनाव प्रभावित हो रहे हैं, आपको ऐसा लगता है?
बिल्कुल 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 चुनाव प्रभावित हो रहे हैं।
तो चलिए हम प्रदेश की राजनीति में आते हैं दोबारा। सर, ऐसे क्या कारण है कि प्रदेश में युवा जो है, दलित समुदाय से जो युवा हैं वो नहीं निकल पा रहे हैं प्रदेश की राजनीति में?
देखिए, प्रदेश में बहुत सारे युवा, मैं पूरे प्रदेश में घूमता हूँ और हमने एट्रोसिटी पे भी बहुत काम किया है, अदालतों में भी काम किया है, अदालतों से बाहर भी काम किया है और जो स्थिति आज से दस साल पहले थी वो स्थिति आज नहीं है। हर ज़िले में, हर उपमंडल में बहुत सारे युवा निकल के आए हैं जिन जो राजनीति में भी इंटरेस्टेड हैं, लेकिन उनको सही प्लेटफार्म नहीं मिल पा रहा है। और जो दलितों की कहे जाने वाली पार्टियां हैं वो एक का पिछले काफ़ी लंबे समय से कब्जा जमाए हुए हैं, नए युवाओं को मौका देने का काम नहीं कर रही हैं। जब तक नए युवाओं को मौका नहीं दिया जाएगा तब तक रिप्लेसमेंट नहीं होगी, जब तक तब तक उन बच्चों को मौका नहीं मिलेगा तो वो कैसे अपना हुनर दिखाएंगे, कैसे लोगों को।
तो जैसे बसपा पार्टी है, ये पिछले दो तीन चुनाव से बिल्कुल रसातल में जा रही है और यूपी जो गढ़ माना जाता था बसपा का, वहाँ पे भी बहुत बुरा प्रदर्शन बसपा का रहा है। तो आपको लगता है कि, कि दलित राजनीति में नई राजनीतिक पार्टियों के विकल्प उभरने चाहिए?
देखिए, नई पार्टियां भी उभर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं नई पार्टियों के उभरने का जो मकसद है वो सवाल पैदा करता है और वो नई पार्टियां समाज में आती हैं, अपने आप को समाज का, बाबा साहब का हितैषी बताती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो पार्टियां डीलिंग करके चुपचाप आराम से बैठ जाती है। मैंने इस चीज़ को बड़ी नज़दीकी से देखा है।
तो आपको लगता है कि बसपा पार्टी ऐसा नहीं करती? बसपा ने बीजेपी के साथ सरकार चलाई, आपको याद होगा यूपी में।
अब बसपा ने बीजेपी के साथ सरकार चलाई है, बसपा ने समाजवादी पार्टी के साथ भी सरकार चलाई है और हर पार्टी का कुछ ना कुछ एजेंडा होता है कि उसका अंतिम लक्ष्य ये यही होता है कि सत्ता में किसी तरह आए। तो हो सकता है इनका भी ये लक्ष्य हो, लेकिन कुछ ना कुछ हर पार्टी के सिद्धांत होते हैं, असूल होते हैं। मेरा मानना है कि उन चीज़ों से किसी भी पार्टी को इतर नहीं होना चाहिए।
तो आपको लगता है कि जो कांशीराम में एक जो मूवमेंट क्रिएट हुआ था कांशीराम के दौर में बसपा को लेके, तो बाद में वो मायावती उसको नहीं आगे बढ़ा पाई?
देखिए, इस बारे में जो साहब काशीराम का जो मिशन था, साहब काशीराम का भी ये कहना था कि हमारा अंतिम लक्ष्य जो है सत्ता की प्राप्ति है। तो साहब काशीराम का समय कुछ और था, अब मौजूदा समय कुछ और है। राजनीति के बहुत ज़्यादा मायने बदल चुके हैं और कहीं ना कहीं राजनीति में पैसे का और बहुत ज़्यादा ये सारा का सारा पैसे का दखल बहुत ज़्यादा हो गया है। तो
मतलब दलित राजनीति में भी अब पैसे का दखल हो गया आपको लगता है?
बिल्कुल दलित राजनीति में बहुत ज़्यादा पैसे का दखल हो गया है और सभी पार्टियां इससे अछूती नहीं रही हैं इस मामले में।
तो अब जैसे प्रदेश में चुनावी माहौल है तो दलितों के पास विकल्प क्या क्या देखते हैं, किस तरफ दलितों हो सकते हैं, क्या रुझान किस तरफ जा सकता है उनका?
देखिए, मैं मेरा जहाँ तक आकलन है, चाहे कांग्रेस पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे इनेलो हो, चाहे जेजेपी हो, मुझे नहीं लगता इनमें से एक सिंगल नेता भी दलितों का हितैषी इन, इन पार्टियों में से एक है, कोई है। और बहुजन समाज पार्टी की जहाँ तक बात है, बहुजन समाज पार्टी कहीं ना कहीं कुछ मानदंड पूरा करती है, लेकिन फिर भी दलित माता दलित मतदाताओं को अपना एक माइंड अप्लाई करके इस तरह की ताकतों को आने से रोकने के लिए वोट डालना पड़ेगा जो दलितों को आ, दलितों को कुचलने का काम करते हैं।
चलिए शुक्रिया सर, आपने कीमती समय निकाला।
Thank you very much sir.
ये थे Rajat Kalsan. का मानना है कि अभी प्रदेश में कोई दलित राजनीति में कोई मजबूत विकल्प दलितों के पास नहीं है, घूम फिर के पुराने विकल्प ही हैं जिनकी तरफ दलित चुनाव में रुख करता है। इनका मानना है कि समाज में आज भी जातियां विद्यमान हैं और लोग जातियों में बचे बटे हुए हैं। एक नए वीडियो में एक नए नेता या एक नई पर्सनालिटी के साथ जल्द आपसे मुलाकात करते हैं। कैमरामैन दिनेश सैनी के साथ मैं Manpreet Singh.